दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Amazon Prime की यह हैं दोस्तों Amazon Prime सब्सक्राइब कैसे आप कर सकते हैं दोस्तों एक आफर बड़ा बढ़ियां आया है और वह है Amazon Prime यूथ आफर जो की यह वल 18-24 साल जिनकी एज है उनके लिए है जनरली दोस्तों Amazon के सब्सक्रि प्राइस देके भी ले सकते हैं तो यह 50% का डिसकाउंट दोस्तों क्या है और इसके बारे में और क्या सारी डीटेल्स हैं हम डीटेल में इस वीडियो में बात करने वाले हैं और OTTF से लेके सारा सब्सक्रिप्शन दोस्तों इसमें काम करता है अगर Amazon Prime सब्सक्रिप्शन आ दोस्तों इसके लिए करना क्या है आपको कि सबसे पहले Amazon का डाउनलोड कर लेना है और वहाँ डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको वहाँ Amazon Prime का सब्सक्रिप्शन लेना है और Amazon Prime का जो आप subscription ले लेते हैं तो उसके बाद आपको age verify करना है कि आप 18 साल से 24 साल के बीच में है तो आगे आपको ले चलते हैं अपने television screen पर और वहाँ आपको बताते हैं कि आप यह पूरा process कैसे complete कर सकते हैं स्क्रिण पर आप देख पा रहे होंगे क्या क्या स्टेप्स हैं क्या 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 तरीका है और कैसे आप इसको एक्टिवीट कर सकते तो यह दोस्तों चलते हैं अब अपने mobile screen पर और वहाँ समझने की कोशिश करते हैं अथी साथ दोस्तों आपको प्राइस भी बताएंगे कि कितने प्राइस में आप monthly या फिर quarterly या फिर annual subscription ले सकते हैं तो mobile screen पर आ गया है हम और यहां पर आपको detail में समझाने की कोशिश करेंगे कि अगर आप youth offer लेना चाहते हैं और आपकी उमर अगर 18 साल से 24 साल के बीच में है तो आप इसको कैसे avail कर सकते हैं दोस्तो prime amazon prime का app आपको open कर लेना है play store से अगर आप में install ने तो download कर ले और वहां से आप open कर ले उसके बाद और आपको जब app open हो जाता है तो आपको search box में लिख देना है youth offer amazon अब यह youth offer amazon लिखने के बाद दोस्तो नीचे आप देख रहे हैं एक link आ जागा join amazon prime at a discount price only for 18 to 24 year old customers आपको यहाँ पर कर देना है दोस्तो टैप यह देखी मैंने कर दिया टैप जैसे ही आप टैप करेंगे दोस्तों आप यहाँ डीटेल में देख सकते हैं वो सारी information आ गई है जो की youth offer से समबंदित है आप देख सकते यहाँ लिखा है youth offer join prime at 50% of amazon prime और नीचे काफी डीटेल द रखा है फिर कोई दिक्कत नहीं है अब यह थोड़ा सा और डीटेल में आपको समझा देते हैं इसको अवेल आप कैसे कर सकते हैं यहाँ पर देखें कुछ description दिया गया है as part of this offer any customer between the age of 18 to 24 years who signs of either of the following अब यहाँ देखें दोस्तो annual amazon prime membership यानि की साल भर का membership का option भी आपको दिख रहा है और 3 month amazon prime membership तीन महिने का भी membership आप ले सकते हैं और 1 month amazon prime membership and verifies her his age will be provided cashback in the form of promotional 50% amazon पे cashback worth up to 750 मतब 750 रुपे तक cashback मिल सकता है 750 रुपे तक मिल सकता है दोस्तों 750 रुपे नहीं 750 तक मिल सकता है तो दोस्तों आपको करना क्या है कि आपको आपके हिसाब का जिसमें आपकी comfortability हो जितने महिने का परी चार्ज करा सकते हो आप या तो 1 month का amazon prime का membership ले सकते हैं 1 month का लेते हैं दोस्तों तो आपको करीब करीब 90 रुपे का cashback मिलने की संभावना रहेगी 3 महिने का लेते हैं तो लगबग 230 रुपे का और साल भर का लेते हैं तो लगबग 750 रुपे तक मिलने की संभावना है cashback जो की है तो जितना amount आपका deduct हो का उसके बाद अगर आप age verify कराते हैं अब यहां सबसे बड़ा सवाल यह है दोस्तों कि cashback हमको मिलेगा कैसे पैसे तो पूरे कड़ जाएंगे फिर cashback कैसे मिलेगा तो cashback कैसे मिलेगा दोस्तों आएए वो भी आपको समझा देते हैं यहाँ पर देखें नीचे लिखा है steps to avail this offer तो steps to avail the offer में सबसे पहला का आप Amazon Prime app डाउनलोड करना है आपको download the app and sign in आपने जो ID बना रखे उससे sign in हो लिजे फिर visit the youth offer page and join prime youth offer page पर जाके join prime करिए इसके document and one selfie for age verification जब आप payment कर देंगे उसके बाद आपके पास एक लिंक आएगा वहाँ पर जा करके आप एक selfie एक selfie अपना देना है और आपको एक document देना है तो pen card हो गया आधार हो गया जो official documents होते है ID verify करने के लिए वह आपको दे देना है और उसके बाद get 50% off as Amazon पे cashback अब यहाँ आप टर्म संद कंडिशन और डिटेल में अगर आपको जाना है तो आपको यहाँ जाना पड़ेगा know about this offer by visiting terms and condition page अगर टर्म संद कंडिशन पर आप कर देते हैं तो इसके सारे terms and condition आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है यूथा फरन प्राइम टर्म संद कंडिशन यह देख सकते हैं आप दोस्तों इस सारा का सारा terms of conditions से यह देखे यह सारा terms and conditions से यह डीटेल में आप पढ़के और भी डीटेल में आप सारी जानकारी यह information यहाँ सी कठा कर सकते हैं उसके बाद आप confirm हो ले कि आपको Amazon Prime का यह offer लेना है कि नहीं यहाँ पे एक option आप देख रहे हैं if you have not submitted your KYC documents to Amazon prior to the offer period to verify your age for the purpose of this offer you will be required to upload your age verification document Prime Young Prime verification service on your Amazon mobile app अब यहाँ पे दोस्तों अगर आप टैप करते हैं तो click here to open verification service page यहाँ से आपको upload करने के लिए information दे रहा है कि अगर आपने जब sign in किया था वहाँ पे KYC नहीं करा है अगर वहीं KYC करा देते हैं तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं फिर आप generally जब join करेंगे Amazon Prime का subscription लेते हैं तो वह इससे ही तुरंत आपका cashback credit कर दिया जाता 24 गंट में लेकिन अगर आपने KYC आप यहां से जो link हमने भी क्लिक किया है वहां से जाकर करके आप सारी चीज़ यहां से यहां पर photo एड करके upload कर सकते हैं और यहां एज़ प्रूफ यादेंटिटी प्रूफ के लिए यहां से अपना document एड कर सकते हैं जिसे की एज़ वेरिफाई आपका हो सकता है और यहां पर Amazon आपको एशूर कर रहा है कि we will not share your data with any third party तो data जैसा कि Amazon बता रहा है दोस्तों कि वो third party में आपका जो personal information है जैसे कि ID हो गया और बाकी information हो वो कहीं share नहीं करेगा यह एक information यहां बताई गई है तो इस तरीके से दोस्तों अपना document भी submit कर सकते हैं और इस तरीके से दोस्तो तो आप Amazon का प्राइम सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और उसके बाद प्राइम वीडियो और फिर जो भी आप प्राइम सब्सक्रिप्शन Amazon के जो offers होते हैं उनका लावाप उठा सकते है Amazon Music भी आपको free मिलता है उसमें काफी चीज़ है दोस्तों जो कि Prime members को ही मिलते है वो प्राइम मिल सकता है लेकिन कैश बैक के नहीं मिलेगा और कोई प्रमोशनल आफ़र होते हैं तो दोस्तों इस तरीके से अगर आप Amazon का प्राइम मेंबर्शिप लेना चाहते हैं तो इस तरीके से अगर आप लेते हैं तो आपको कैश बैक मिलने की संभावना बढ़ जाती है तो ही था दोस्तों आज का हमारा वीडियो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो प्रीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा वीडियो देखने के लिए आप तभी का बहुत बहुत घन्यवाद